पाठ पाँच। वीर बालक। काल सन तेरह सौ अठानवे, समय प्रातः आठ बजे। कल्याणी अंगीठी के पास बैठी कोयला डालकर आग तेज कर रही है और एक गीत गुनगुना रही है। उसका लड़का बलकरन तख्त पर बैठा हुआ पत्थर के एक टुकड़े पर अपना चाकू तेज कर रहा है। बलकर्ण चाकू तेज करते हुए,
ये तुम क्या गुनगुना रही हो माँ? देखो, इस पत्थर पर मेरा चाकू तेज नहीं हो रहा है।
क्या तेरा चाकू भी मेरा गाना सुन रहा है? परंतु आज चाकू तेज करने की तुझे क्या सूझी? आज तो तेरा जन्मदिन है।
जन्मदिन? मेरे जन्मदिन पर तो हथियारों की पूजा होनी चाहिए। माँ, क्या ये जन्मदिन वैसा ही होगा जैसा पिछले साल हुआ था?
चाकू तेज करना रोक देता है। हाँ, बिल्कुल वैसा ही। यह जन्मदिन भी मनाऊँगी। तू दिन दूना रात चौगुना बढ़े।
माँ, बताओ, आज जन्मदिन पर क्या-क्या करोगी?
क्या करूँगी? अपने प्यारे बेटे को नहलाऊँगी, चंदन लगाऊँगी, फूलों की माला पहनाऊँगी। मैंने तेरे लिए बहुत अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बनाई हैं, देख उस कोने में रखी हुई हैं। मिठाइयों के साथ खीर खिलाऊँगी, तुझे आशीष दूँगी।
परंतु माँ, मेरे साथ तुम्हें भी खाना पड़ेगा। तुम्हें भी अपना जन्मदिन आज ही मनाना पड़ेगा। आज ही, अभी, मेरे साथ। मैं अकेले इतनी मिठाइयां नहीं खा सकता।
तेरे खाने के बाद खा लूँगी, बस दूध आ जाए। खीर बनने में देर ही कितनी लगती है, पानी उबल रहा है।
अभी दूध नहीं आया?
सुजान आता ही होगा दूध लेकर।
सुजान का घर है ही कितना दूर। मैं अभी दूध लाता हूँ। और ये चाकू अब तेज हो गया है, इसे मैं अपने पास रखूँगा। मैं अभी आया।
मेरा साहसी बच्चा अंगीठी के पास बैठकर आग ठीक करती है। थोड़ी देर तक स्तब्धता रहती है, फिर भयानक शोर और भगदड़। कल्याणी झांक कर खिड़की से बाहर देखने लगती है। फिर शोर और भगदड़ की आवाज़। एक ग्रामीण शीघ्रता से प्रवेश करता है।
तुर्क आ गए, तुर्क आ गए, भागो भागो, तुर्क आ गए, भागो।
आगे बढ़कर दृढ़ता से, पागल हो गए हो क्या? तुर्क कहाँ है? तुर्क।
बहन भाग चलो, जल्दी जल्दी, तैमूर आ गया है। मैंने अपनी आँखों से देखा है, लूटते हुए आ रहा है वो लोगों को।
तैमूर कौन?
बलकरन बलकरन! फिर भगदड़ की आवाज़ और चीख पुकार होती है।
बहन कल्याणी, सब कुछ छोड़ के जल्दी से भागो, जंगल में छिप जाओ, नहीं तो घर के तलगर में ही चलो चलो मेरे साथ। समय नहीं है, जल्दी चलो।
बलकरन, मेरा बलकरन तो अभी नहीं आया, उसे छोड़कर मैं कहीं नहीं जाऊँगी।
अरे कहाँ गया है बलकरन?
वह दूध लेने गया है सुजान के घर।
सुजान के घर बहुत अच्छा है, तब तो उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। सुजान का घर खास रास्ते से बहुत दूर है, एक कोने में है और वे लोग सीधे रास्ते से चले आ रहे हैं।
कौन कौन आ रहे हैं?
तुर्क तुर्क, इस बार तैमूर तुर्क आया है, बड़ी भारी फौज लिए हुए हैं।
तैमूर तुर्क, बड़ी भारी फौज।
हाँ, पर अब समय बिल्कुल नहीं रहा। बलकरन बलकरन को कुछ ना होगा, जल्दी से चलकर तल घर में छिप जाओ।
नहीं, बलकरन को आने दो, मैं बलकरन के बगैर नहीं जाऊँगी। बलकरन बलकरन, बेटा बलकरन।
बहन, चुप रहो, तुर्क सुन लेंगे। जल्दी चलो जल्दी चलो।
हाथ पकड़कर तेज़ी से ले जाता है। कल्याणी का स्वर बलकरन धीरे धीरे शांत हो जाता है। कुछ स्तब्ध था, फिर भगदड़। उसकी आवाज़ समाप्त होते ही वेग से तीन सैनिक कल्याणी की झोपड़ी में घुस जाते हैं। उनके हाथों में तलवारें हैं। वे घर का सामान तोड़ते फोड़ते हैं।
कोई नहीं है, कमबख्त सब भाग गए।
मुबारक! इस वक्त आदमियों का कत्ल करना हमारा मकसद नहीं, हम बल्कि हमारा मकसद सोना चांदी लूटना है। इस झोपड़ी में देखो, कहीं कुछ है?
कहीं कुछ नहीं है सरदार, मामूली सी झोंपड़ी है, इसमें सोना चांदी कहाँ?
बेवकूफ़ हो तुम। इन तस्वीरों को पलटो, इनके पीछे दीवार में कुछ होगा। ये लोग अपना सोना चांदी दीवारों में रखते हैं। मुबारक और उसका साथी अली बेग तलवार से सब तस्वीरों को उलटते हैं, पर उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता।
कहीं कुछ नहीं है सरदार।
देखो, उस कोने में क्या है?
कुछ बर्तन मालूम होते हैं सरदार। सरदार ये है।
<laughs> शाबाश! क्या है सोना चांदी?
सरदार, सोना चांदी तो नहीं, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा कीमती चीज़ है, जिसकी आपको और हमको सख्त ज़रूरत है।
क्या?
सरदार, बढ़िया खाना, तरह तरह की मिठाइयाँ, बिल्कुल ताजा, गरम गरम मालूम होती हैं। मालूम होता है जल्दी में लोग खाना भी ना खा सके, वैसे ही रखा छोड़ गए।
हाँ, गरम मिठाइयाँ हैं। लो, तुम लोग लो, भूखे होंगे। लो अली बेग, तुम भी लो।
सरदार तो पहले कबूल करें।
हाथों में पकड़ा हुआ मिठाई का थाल आगे करता है। शेष मिठाइयों से भरी थाली मोड़े को तलवार से सीधा कर उस पर रखता है, फिर तख्त पर बैठता है। ज़फ़र खाते हुए, बहुत लजीज, दो दिनों से खाना नसीब नहीं हुआ, अब जाकर ये मिठाइयाँ सामने आई हैं।
लेकिन सरदार, रुक जाइए, कहीं इन मिठाइयों में जहर ना मिला हो।
बेवकूफ़ हो तुम, मुबारक। यहाँ के लोग इतने सीधे हैं कि वे ये बातें करना जानते ही नहीं। और फिर हमने अपना धावा इतनी जल्दी बोला है कि किसी को ऐसा करने का, सोचने का वक्त ही नहीं मिल सकता।
सरदार ठीक फरमाते हैं।
और फिर दो दिनों के बाद इतना अच्छा खाना नसीब हुआ है। भूख प्यास से बुरा हाल है। अगर इस तरह मरना ही है तो मिठाई खाकर क्यों ना मरे? तैमूर का प्रवेश। वह लंगड़ाते हुए आगे बढ़ता है। उसे देखते ही सब चौंक पड़ते हैं। मिठाइयाँ ज़मीन पर फेंककर वे फौजी ढंग से तनकर खड़े हो जाते हैं। सन्नाटा छा जाता है। तैमूर लंग बारी बारी से तीनों को घूरता हुआ आगे बढ़ता है तीव्र स्वर में।
बदबख्तो, इसी तरह से तुम हिंदुस्तान की दौलत गाजी तैमूर के खजाने में भरोगे।
कोई कुछ नहीं बोलता। निशब्दता।
मैंने अफ़गानिस्तान के बाद हिंदुस्तान का रुख इसलिए किया था कि मेरे सिपाही दौलत लूटने के बदले आराम से खाना ढूंढते फिरें। तुम यहाँ मौत से खाना खाओ और गाजी तैमूर तीन दिनों से भूखा रहे और रात दिन हुक्म देता रहे। मैंने तुम्हें क्या हुक्म दिया था?
आज शाम तक अमरकोट पहुँच जाना है।
तो अमरकोट पहुँचने का ये रास्ता है, बदबख्तो। आज शाम तक अमरकोट पहुँचने का मेरा हुक्म पूरा हो।
आवाज़ बुलंद करके।
जाओ।
तीनों सैनिकों का शीघ्रता से प्रस्थान। तैमूर बड़बड़ाता हुआ।
तीन दिन से खाना नहीं मिला, कल से पानी भी नहीं नसीब हुआ, गला सूख रहा है।
बलकर्ण द्वारा दूध लिए हुए प्रवेश।
माँ माँ, मैं दूध ले आया।
तैमूर चौंक कर।
दूध?
उजाड़ घर को देखकर चौंकते हुए।
ये सब क्या है? अरे, तुम कौन हो? माँ माँ, मेरी माँ कहाँ है? इस तरह घर में घुस आने वाले तुम कौन हो?
तैमूर ज़ोर से।
खामोश!
गाजी तैमूर से ये नाचीज सवाल करता है कि तुम कौन हो?
बलकर्ण धीरे से दोहराता हुआ।
गाजी तैमूर? इस नाम से वाकिफ नहीं है? दुनिया का जर्रा जर्रा जिसके कदमों को चूम चुका है, उससे सवाल करता है, तुम कौन हो? ये दूध इधर ला। इस वक्त खुदा ने इसे मेरे लिए भेजा है। यह दूध मेरे जन्मदिन के लिए है। मैं माँ के सिवाय यह किसी को नहीं दे सकता। क्या? लेकिन मैं इसे ले सकता हूँ।
बलकर्ण से छीनकर ज़ोर से अट्टहास करता है।
दूध मेरा है कि नहीं? अब तुझे इस तलवार से काट दूँगा।
बलकर्ण हिचकते हुए।
क्या? क्या तुम तुर्क हो जो खून बहाना जानते हो? मेरी माँ यही कहती थी, तू बड़ा निडर मालूम होता है। सामने आ, मेरी तलवार से कटने का फक्र हासिल कर। मेरे पास सिर्फ़ एक चाकू है, मेरे हाथ में भी तलवार दो। उफ, तू मुझसे दो दो हाथ लड़ने का हौसला भी रखता है। अच्छा, पहले दूध पीऊँगा, गला सूख रहा है।
तैमूर तख्त पर तलवार रखकर दोनों हाथों से दूध का बर्तन मुँह में उलट लेता है। बलकर्ण दौड़कर तैमूर की तलवार उठा लेता है।
मेरी तलवार? तुम्हारी तलवार अब मेरे हाथ में है। अब तुम मुझसे लड़ सकते हो। सामने आओ, सामने आओ। शाबाश, लेकिन मेरी तलवार तुझसे संभल नहीं सकेगी बच्चे। इधर ला। जैसे दूध छीन लिया था वैसे तलवार भी छीन लो। तेरा कहना सही मालूम होता है, तू बहादुर है। मेरी फौज में भर्ती होगा? नहीं तो अब तुझे ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रखूँगा।
पैंतरा बदलकर तलवार छीन लेता है।
ये रही मेरी तलवार, छीन ली, लेकिन ये बहादुरी नहीं। मेरे पास यह चाकू है, इसी से लड़ूँगा। चाकू से लड़ेगा? चाकू से? हा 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 हा। हाँ, थोड़ी देर पहले मैंने इसे तेज किया है। देखो, ये इतना तेज है, मेरी उंगली का खून निकाल सकता है।
उंगली को चीरकर खून की बूंदें गिरती हुई दिखाता है।
शाबाश! तैमूर के दिल में रहम नहीं है, लेकिन तेरी बातें सुनकर मैं इन बातों में क्या? चलाओ अपनी तलवार, मैं भागूँगा नहीं। भागेगा नहीं? तू बहादुर शेर है, मैं तुझ पर तलवार नहीं चला सकता।
तू मुझसे ज़्यादा बहादुर मालूम होता है, चाकू वाला बहादुर। तेरा नाम क्या है? दुश्मन नाम नहीं पूछता, वार करता है। लेकिन तेरी बहादुरी देखकर मैं तुझे दुश्मन नहीं मानता। तेरा नाम क्या है चाकू वाले? बलकरन।
दोहराता हुआ।
बलकरन, हिंदुस्तान की दौलत में तू भी एक दौलत है। बलकरन, गाजी तैमूर एहसान नहीं भूलता, जो उसकी थकावट दूर करने के लिए दूध हाजिर कर सकता है, उसके खून से वह अपनी तलवार नहीं रंगेगा। नहीं तो अभी तक मैंने तुझे साफ़ कर दिया होता, लेकिन दूध मैंने हाजिर नहीं किया था, तुमने छीन लिया था। एक ही बात है, दूध मैंने पिया, मैं तेरी जान बख्शता हूँ और मैं तेरी एक मुराद पूरी कर सकता हूँ। तो बताओ, मेरी माँ कहाँ है? मैं नहीं जानता, मेरे सिपाहियों ने तेरी माँ का कत्ल भी नहीं किया होगा, क्योंकि उनकी तलवारों पर खून का एक भी धब्बा नहीं था। आप मेरी मुराद पूरी करेंगे तो फिर मैं आपसे यही चाहता हूँ कि आप हमारे गाँव से बाहर चले जाएँ।
दोहराकर।
गाँव से बाहर चले जाएँ। मंजूर, मैं दूसरे गाँव जाऊँगा, अपने छोटे बहादुर दोस्त की मुराद पूरी करूँगा। तेरा दूध और चाकू मुझे हमेशा याद रहेगा। धन्यवाद। मैं कुछ समझा नहीं। खैर, तैमूर की ज़िंदगी में आज एक नई बात हुई। तैमूर के सामने कम लोग आते हैं, तू आया। तैमूर कम लोगों को माफ़ करता है, आज किया। वह काफिरों का खून पीता है, आज तुझसे दूध छीन कर पिया। यह एक करिश्मा है। मैं कुछ समझा नहीं। तैमूर की बराबरी चाहता है, लेकिन तू तैमूर से बड़ा है। तेरा चाकू उसकी तलवार से भी तेज निकला। तैमूर खूंखार है, लेकिन बहादुरों को सलाम करता है। बहादुर बच्चों को तैमूर का सलाम।
फौजी ढंग से सलाम करता है।
सलाम। तेरे गाँव को हाथ नहीं लगाऊँगा, सिपाहियों को हुक्म देकर वापस भेज दूँगा।
हाथ उठाकर
सलाम।
चला जाता है। उसके जाने की दिशा में देखता हुआ दोहराता है।
तैमूर बहादुरी को सलाम करता है।
फिर चारों ओर देखकर पुकारता है।
माँ, माँ,
शीघ्रता से कल्याणी का प्रवेश वह अति शीघ्रता से बलकर्ण को हृदय से लगा लेती है। बेटा बेटा सिसकने लगती है।
माँ, तू रोती क्यों है? तू कहाँ थी?
बेटा, तैमूर के सिपाही आए थे। उनसे बचने के लिए ठाकुर दादा मुझे तलघर में खींच ले गए थे। तुझे तो कुछ नहीं हुआ ना बेटा? कहीं चोट तो नहीं आई? देखूँ।
नहीं माँ, कहीं चोट नहीं आई।
तैमूर के सिपाहियों ने तुझे हाथ तो नहीं लगाया ना?
जब खुद तैमूर हाथ नहीं लगा सका तो तैमूर के सिपाही कैसे हाथ लगाएँगे?
तैमूर हाथ नहीं लगा सका? क्या तैमूर यहाँ आया था? तुर्क तैमूर?
हाँ माँ, आया था, वह सारा दूध पी गया।
तैमूर ने? तुर्क ने? कैसा था तैमूर?
सिपाही की तरह रोबीला चेहरा मोटे मोटे हाथ, ऊँची नाक, हाथ में तलवार। लेकिन माँ, मेरे पास भी चाकू था, मैंने सवेरे ही उसे तेज किया था।
उसकी तलवार के सामने तेरा चाकू किस काम आता बेटा?
उसी चाकू ने तो उसे चौंका दिया। मुझे चाकू वाला बहादुर कहता था।
अच्छा।
मैंने कहा, यह चाकू बड़ा तेज है, मैंने सवेरे ही इस पर धार चढ़ाई है। माँ, उसे मैंने अपनी उंगली चीर कर दिखला दी। देखो ये।
ओह, ये खून!
उसने नहीं निकाला, मैंने ही उंगली चीर कर गिराया है।
क्या तूने चाकू से उस पर वार किया था?
नहीं माँ, मैं लड़ना चाहता था, पर वह मीठी मीठी बातें करने लगा। इस तरह चलता था।
चलकर दिखाता है।
तैमूर खूंखार है, लेकिन बहादुरी को सलाम करता है। उसने मुझे कहा, बहादुर बच्चे को तैमूर का सलाम।
फौजी ढंग से सलाम करता है। तू सब तरह से फले फूले, तेरी उम्र दिन दुगनी रात चौगनी हो। भगवान की बहुत बड़ी कृपा है कि उसने मेरे बच्चे की तैमूर से रक्षा की।
यह सब तेरा आशीर्वाद है माँ।
हाँ बेटा, आज तेरा जन्मदिन है ना? चारों तरफ़ देखकर तुर्क के सिपाहियों ने सारा घर तोड़ फोड़ डाला। तेरे लिए मैंने कितनी अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बनाई थी, सब नष्ट हो गई। अब तेरा जन्मदिन कैसे मनाऊं?
बस अपना आशीर्वाद दे दो माँ, और
और क्या?
और तू चंदन लगाने को कहती थी ना, मेरी उंगली के खून से रक्त चंदन बना ले।
ओह बेटे, गले लगाती है, चौंक कर खिड़की से देखती हुई। पश्चिम में ये धूल कैसी उड़ रही है? क्या फिर कोई आ रहा है?
तैमूर और उसके सिपाही गाँव से बाहर जा रहे होंगे। मैंने जो कह दिया है।
धन्य मेरे लाल, हृदय से लगाती है। घर घर में ऐसे ही लाल हूँ।